PM Modi के खिलाफ बने विपक्षी इंडी गठबंधन में होने के बाद भी Kejriwal Congress को झटके पर झटके दे रहे हैं। ऐसा लग ही नहीं रहा कि आम आदमी पार्टी और Congress एक ही गठबंधन में शामिल हैं। ऐसा लग रहा है जैसे लोकसभा चुनाव आते आते दोनों दलों का रास्ता अलग अलग हो जाएगा। इस बार भी Kejriwal की पार्टी ने Congress को दिया है तगड़ा झटका। इंडी गठबंधन में होने के बाद भी Congress और आम आदमी पार्टी में तकरार दिन प्रतिदिन बढ़ती ही जा रही है। Congress और आम आदमी पार्टी में कौन करेगा इकरार, इस पर भी संशय है। Congress और आम आदमी पार्टी दोनों ही एक ही गठबंधन का हिस्सा हैं, लेकिन दोनों के सिर फुटव्वल के चक्कर में विपक्षी एकता पर भी खतरा मंडरा रहा है। पंजाब में भी Congress को आम आदमी पार्टी ने पटखनी दे दी है। क्या है खबर, बताते हैं आपको। पंजाब में आम आदमी पार्टी और Congress के बीच सियासी लड़ाई बढ़ती जा रही है। Congress और आम आदमी पार्टी दोनों एक दूसरे के सियासी दुश्मन बने हुए हैं और एक दूसरे पर जमकर हमला बोल रहे हैं। लेकिन इस बार आम आदमी पार्टी ने Congress को बहुत बड़ा झटका दे दिया है। दरअसल पंजाब में जालंधर के नगर निकाय चुनाव से ठीक पहले Congress को बड़ा झटका देते हुए जालंधर के 10 कांग्रेसी पार्षद आम आदमी पार्टी में शामिल हो गए। मुख्यमंत्री Bhagwant Mann ने सभी पार्षदों को पार्टी में औपचारिक रूप से शामिल कराया और उनका स्वागत किया। इस खास मौके पर आम आदमी पार्टी के जालंधर से सांसद सुशील कुमार रिंकू, कैबिनेट मंत्री बलकार सिंह, विधायक रमन अरोड़ा, इसके अलावा आम आदमी पार्टी पंजाब के महासचिव जगरूप सिंह सेखवा, आम आदमी पार्टी नेता राजविंदर कौर थियाड़ा और जालंधर ग्रामीण इंचार्ज स्टीवन कलेर मौजूद थे। आम आदमी पार्टी में शामिल होने वाले नेताओं में जालंधर उत्तरी से दीपक शारदा, ओम प्रकाश, देशराज जस्सल, बालकृष्ण बली, इसके अलावा सुनील कुमार सोढ़ी, विजय भाटिया और दलविंदर कौर, जालंधर सेंट्रल से शमशेर खेड़ा, मनु वंडिंग और मनमोहन सिंह राजू पार्टी में शामिल हैं। इस दौरान सीएम Bhagwant Mann ने कहा कि हमारी सरकार पंजाब के आम लोगों के लिए काम कर रही है। आम आदमी पार्टी की नीतियों से प्रभावित होकर पंजाब समेत पूरे देश भर के लोग लगातार पार्टी में शामिल हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि विधानसभा चुनाव की तरह आगामी नगर निकाय चुनावों में भी आम आदमी पार्टी ऐतिहासिक जीत दर्ज करेगी। पंजाब सरकार को ही नगर निगम चुनाव की तारीख को तय करना था। वहीं राज्य की उनतालीस नगर परिषदों और नगर पंचायतों के चुनाव और 27 नगर पंचायतों और नगर परिषदों के चुनाव का भी नोटिफिकेशन पहले ही जारी कर दिया गया है और यहां भी 15 नवंबर को चुनाव कराए जाएंगे। पंजाब में आम आदमी पार्टी Congress को और Congress आम आदमी पार्टी को अपना राजनीतिक जानी दुश्मन बनाकर बैठी हुई है। दोनों ही दलों में शहमात का खेल लगातार जारी है।
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।